हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आज हम Animal Kingdom के नेक्स्ट phylum coelenterata यानी नीडेरिया के बारे में विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो और coelenterata को डिटेल में जानते हैं। phylum coelenterata के जो जीव हैं वो एक्वेटिक हैं, पानी में ज़्यादातर पाए जाते हैं। मोस्टली जो मैरीन वाटर है यानी समुद्र का जो जल है वहां ज़्यादा पाए जाते हैं। सेसाइल और फ्री स्विमिंग एनिमल्स भी ये रह सकते हैं। सेसाइल्स मीन्स ऐसे जीव जो किसी सबस्ट्रेटम से चिपके हुए रहते हैं और फ्री स्विमिंग मीन्स इजीली इधर उधर मूव करते हैं और तैरते रहते हैं। तो they possess radial symmetry. Radial symmetry के बारे में पिछली वीडियोस में भी मैंने बताया हुआ है कि ये ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनमें बॉडी में किसी भी प्लेन से यानी सेंट्रल से होने वाली कोई भी एक्सिस अगर प्लेन बनाए तो बॉडी दो इक्वल हेल्प्स में, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होती है, यानी चारों तरफ से ये समान दिखाई देते हैं। तो रेडियल सिमेट्री ये दर्शाते हैं। They exhibit tissue level of organisation, यानी इनमें जो टिश्यूज हैं वो डेवलप हो चुकी होती हैं और टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में सेल्स अरेंज हो जाएंगी स्ट्रक्चरली और फंक्शनली जो सिमिलर होंगी वो एक साथ रहेंगी और वो ऐसा स्ट्रक्चर बनाएंगी जो टिश्यू कहलाएगा और वो साथ साथ सेल्स काम करेंगे, मिलकर एक स्पेशल टिश्यू बनाएंगी। इसके बाद they are diploblastic, यानी दो लेयर्स होती हैं इनकी जर्म लेयर्स जब वो डेवलपिंग स्टेज में होता है, और वो दो जर्म लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। सिर्फ दो जर्मिनल लेयर्स इसमें पाई जाती हैं। इनके अलावा आगे जो एनिमल्स आप देखेंगे इसके बाद वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, जिनमें एक्टोडर्म एंडोडर्म के अलावा मीजोडर्म भी पाई जाती है, लेकिन ये मीजोडर्म phylum सिलेंट्रेट्स के सदस्यों में नहीं पाई जाती है। They possess special cells, special cells इनके पास होते हैं जिन्हें हम नीडोब्लास्ट या इन्हें हम नीडोसाइट्स भी कहते हैं, on the tentacles and the body. These cells help in anchorage, एक स्थान पर स्थिर रहने के लिए, एंकर करने के लिए ये सेल्स मदद करती हैं, डिफेंस में मदद करती हैं, जो जीव इन्हें जो है नष्ट करने या नुकसान पहुंचाने के लिए आते हैं उनको ये समाप्त करते हैं, अपने आप को बचाते हैं दूसरे जीवों से इन सेल्स से। और कैप्चरिंग ऑफ प्रे मींस शिकार को पकड़ने में भी ये सेल्स मदद करती हैं। ये सेल्स कैसे दिखाई देती हैं, ये डायग्राम आप देख रहे हैं, ये है डायग्राम नीडोब्लास्ट सेल्स का, या इन्हें नीडोसाइट्स भी कहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इनका फीचर है नीडोब्लास्ट सेल, इसलिए इन्हें नीडेरिया भी कहा जाता है। तो ये नीडोब्लास्ट सेल्स कहीं स्पेशल सबस्ट्रेटम से इन्हें जोड़ने के लिए या जीवों को पकड़ने के लिए जिससे वो खा सके उन्हें और अपने आप को बचाने के लिए काम में आते हैं। They have a central gastrovascular cavity, इनमें गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है। जैसे इनकी जो बॉडी है वो कुछ इस प्रकार से होगी, जैसे हाइड्रा का एग्जांपल हम ले लें, तो ये एक स्पेशल स्ट्रक्चर है और बीच में बॉडी में केवल एक ही ओपनिंग है और इस माउथ के अलावा यहां पर कुछ नहीं होता, एनस नहीं होता है। इस बीच वाले स्थान को खाली रिक्त स्थान जो है इसे गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी कहा जाता है। तो गैस्ट्रिक यानी डाइजेस्टिव सिस्टम का जो काम है सभी वो भी ये गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी करेगी। और वैस्कुलर सिस्टम जो परिवहन है बॉडी के अंदर गैसेस या फूड इसका ट्रांसपोर्ट है एक स्थान से दूसरे स्थान, वो सब यही गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी करेगी। और इसमें एनस नहीं पाया जाता है, सिर्फ माउथ ही माउथ होता है, एनस नहीं होता है। तो सिंगल ओपनिंग कॉल्ड हाइपोस्टोम, इस माउथ को कहा जाता है हाइपोस्टोम। तो एक ही इसकी ओपनिंग है, केवल हाइपोस्टोम, और कोई ओपनिंग यहां नहीं पाई जाएगी। इसके अलावा digestion is extra cellular and intracellular, यानी इनकी जो सेल्स हैं इनके अंदर भी डाइजेशन हो सकता है या सेल के बाहर इस हाइपोस्टोम में भी डाइजेशन हो सकता है, या जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें दो टाइप्स हो सकते हैं, इंट्रासेलुलर डाइजेस्टिव सिस्टम और extra cellular digestive system. Some of the coelenterates like corals possess a skeleton composed of calcium carbonate. तो इनमें कुछ सिलेंट्रेट्स ऐसे भी हैं जिनमें कैल्शियम कार्बोनेट का स्केलेटन पाया जाता है और ये एक्सोस्केलेटन है वो बहुत जगह इकट्ठा होकर कैल्शियम कार्बोनेट के स्पेशल कोरल्स भी बना सकते हैं। तो ये एक स्पेशल फीचर है, कोरल रीफ्स जो बनते हैं उनमें सिलेंट्रेट्स बहुत बड़ी भूमिका अदा करते हैं। इसके बाद सिलेंट्रेट्स का नेक्स्ट कैरेक्टर है कि coelenterate show two basic body forms, एक पॉलिप और एक मेडुसा। तो पॉलिप और मेडुसा दो फॉर्म्स में ये दिखाई देता है। यहाँ पर ये जो डायग्राम दिए हुए हैं, यहाँ पर ये मेडुसा फॉर्म है और ये है पॉलिप फॉर्म। ये दो अलग-अलग एग्जाम्पल हैं जिनमें पॉलिप और मेडुसा फॉर्म दी हुई है और ये जो नीचे है इनके जनरल स्ट्रक्चर है इंटरनल। तो यहाँ पर देखिए ये सिर्फ एक ही ओपनिंग है यहाँ पर, और यहाँ पर भी एक ही ओपनिंग है हाइपोस्टोम, और बीच में बॉडी की यहाँ पर कैविटी है, देखिए रिक्त स्थान है बीच में, और यहाँ भी बॉडी की कैविटी मौजूद है अवेलेबल ये बीच में। तो ये बॉडी कैविटी जिसे हम गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी कहते हैं वो एक ही ओपनिंग जिसे हाइपोस्टोम कहते हैं उससे खुलती है। और ये जो है जेलीफिश ये मेडुसा फॉर्म में रहती है और ये जो एडम्सिया है ये पॉलिप फॉर्म में दिखाई देता है। इसके अलावा ये पॉलिप फॉर्म जो है वो सेसाइल फॉर्म है, एक स्थान से जुड़ी रहती है और सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है जो इधर आप देख रहे हैं पॉलिप फॉर्म, और ये हाइड्रा और एडम्सिया में दिखाई देती है, ये वाली फॉर्म जो आप देख रहे हैं। उसके बाद मेडूसा फॉर्म जो है वो अम्ब्रेला शेप्ड होती है, जैसा कि ये आप देख रहे हैं जेलीफिश में, और फ्री स्विमिंग ये होती है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक मूव कर सकती है, लेकिन ये सेसाइल होती है, स्थिर रहती है, एक स्थान पर जुड़े रहती है। नेक्स्ट पॉइंट है some coelenterates like Obelia shows both forms, ये दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट, एग्जिस्ट रहते हैं, यानी पॉलीफॉर्म में भी रहेंगे और मेड्यूसा फॉर्म में भी रहेंगे। तो इसे हम कहते हैं metagenesis. This process is known as metagenesis, यानी phenomenon of alternation of generation, यानी कभी ये मेड्यूसा फॉर्म में और कभी पॉलीफॉर्म में, दोनों में ही ये मौजूद रहेंगे, तो ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाता है। जो मेड्यूसा फॉर्म है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मदद करता है और, अ, वो बाद में फिर रिप्रोडक्शन के बाद पॉलीफॉर्म बनाता है जो फूड, अ, कैप्चर और डिफेंस में मदद करता है। कुछ कॉमन एग्जांपल्स हैं सिलेंट्रेट्स के, जैसे फाइसेलिया, ये आप देख रहे हैं फर्स्ट वाला जो डायग्राम है ये, ये फाइसेलिया है। उसके बाद इसे पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर भी कहते हैं, जनरल इसका नाम है। इसके बाद दूसरा है एडम्सिया, जिसे सी एनिमोन कहा जाता है, ये दूसरा नंबर का ये आप देख रहे हैं ये एडम्सिया है। इसके बाद, अ, तीसरा एडम्सिया को सी एनिमोन भी कहा जाता है, इसका जनरल नाम है, सामान्य नाम। इसके बाद पेनिट्यूला, जिसे सी पैन कहते हैं, यहां पर आप देख रहे हैं सी पैन, पैन की जैसा। उसके बाद गॉर्गोनिया सी फैन, समुद्री पंखा कहलाता है, ये दिख रहा है पंखे जैसा समुद्र के अंदर पाया जाता है सी फैन। लास्ट में है मिएंड्रिना, जिसे, अ, ब्रेन कोरल भी कहते हैं, और ये दिमाग के जैसा दिखाई देता है, वो लास्ट में आप देख रहे हैं, आप ऊपर से देखिए जैसे ह्यूमन ब्रेन होता है खुला हुआ, वैसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने phylum coelenterata के जनरल कैरेक्टर्स और उसके कुछ एग्जांपल्स के बारे में डिटेल में चर्चा की। आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही BIOLOGY और CHEMISTRY से संबंधित वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। फिर मिलते हैं, bye bye, take care, stay safe, thank you for watching.